subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। चोट पर लगाने की दवा का नाम आते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले एक दवा आती है, वह है पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट, जो एक पीले कलर की दवा होती है, इसे हम बचपन से देखते आ रहे हैं। इसका सबसे पॉपुलर ब्रांड जिसे हम इसको जानते हैं वह है बीटाडीन ऑइंटमेंट। इसे घाव पर लगाने पर घाव जल्दी ठीक होता है, उसमें इन्फेक्शन नहीं होता है। लेकिन यह ऑइंटमेंट घाव पर जो ब्लीडिंग हो रही है, बहता हुआ खून है, उसे नहीं रोक पाता। इसी कारण से कुछ समय पहले एक दवा को इंट्रोड्यूस किया था जो घाव पे ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी प्रयोग ली जाती है। वह दवा है feracrylum. यह feracrylum जेल तथा सॉल्यूशन दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। इन्हीं दोनों की पूरी डिटेल इस वीडियो में हम जानेंगे कि इन दोनों का प्रयोग कब कब लिया जाता है, ये किस तरह से कार्य करते हैं, किस नाम से हम इसको खरीद सकते हैं और भी इसके अलावा कई अन्य महत्वपूर्ण बातें। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Feracrylum एक antiseptic तथा हीमोस्टेटिक दवा है जो ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव दोनों ही प्रकार के माइक्रोब्स के लिए इफेक्टिव है। साथ ही ये ब्लड क्लोटिंग फैक्टर को बिना अफेक्ट किए बहते हुए खून को रोकने का कार्य करता है। जब भी यह खून के संपर्क में आती है तो एक जेल फॉर्म बना देती है जिससे कि बहता हुआ खून रुक जाता है। यह जेल तथा सॉल्यूशन दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है, जो कि सिर्फ टॉपिकल प्रिपरेशन इसे एक्सटर्नल यूज, बाह्य यूज के लिए बनाया गया है। अगर यहाँ पे इनकी स्ट्रेंथ की बात करें तो जो feracrylum gel है यह आपको तीन प्रतिशत वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ में मिलेगी और जो सॉल्यूशन है यह एक परसेंट वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ में मिलता है। और जैसा आप सभी को पता है, feracrylum दवा का मूल नाम है, इसे दवा का जेनरिक नाम भी कहते हैं। इसको जब भी हम मेडिकल स्टोर पर खरीदेंगे तो ये कुछ brand names से मिलती है। तो कुछ पॉपुलर brand name के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि सेपगार्ड, hemolok, Repalum, थेमसिल। यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है और ये सभी जेल तथा सॉल्यूशन दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। जो आपको आवश्यकता है उसे आप खरीद सकते हैं और इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको मिल सकती है, जो भी आसानी से मिले उसे आप ले सकते हैं। अगर इन सभी की प्राइस की बात करें तो जो जेल की प्राइस है वो अलग है, सॉल्यूशन की प्राइस अलग है, साथ ही ब्रांड टू ब्रांड अलग अलग होती है। तो यहाँ पर हम एवरेज प्राइस को जान लेते हैं। जो जेल है यह आपको पंद्रह ग्राम की पैकिंग मिलती है और तीस रुपये से लगाकर पचास रुपये की एमआरपी में आपको मिल जाएगी। साथ ही जो सॉल्यूशन है सौ एम एल का पैकिंग में आता है, जो एक सौ पचास रुपये से दो सौ पचास रुपये की एमआरपी में आपको मिल जाता है। जो भी आपको आसानी से सस्ता मिल जाए उसे आप ले सकते हैं। अब वीडियो में आगे इसके यूजर्स के बारे में जान लेते हैं, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसे कि feracrylum एक antiseptic तथा हीमोस्टेटिक दवा है जो अब स्किन पर बैक्टीरिया की ग्रोथ को तथा इन्फेक्शन को होने से रोकती है, साथ ही बहते हुए खून को रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। स्थितियां जिनमें इसका प्रयोग लिया जाता है वह यह है, जेल का प्रयोग उस समय करते हैं जब स्किन पर किसी प्रकार की इंजरी हो गई हो, चोट लगी हो, चाहे वो स्पोर्ट्स इंजरी हो, किसी एक्सीडेंटल इंजरी हो गई हो, किसी को बर्न हो गया हो, कोई कट लग गया हो। इस कारण से जब घाव हो जाता है उसको ठीक करने के लिए इसकी जेल प्रयोग लाई जाती है। साथ ही जब ज़्यादा घाव हो जाता है, खून बहता रहता है, तो उस समय भी यह जेल लगाकर उस खून को रोका जाता है। और यदि घाव बहुत ही बड़ा है, गहरा है, खून लगातार बहता जा रहा है, जहाँ पर हम जेल नहीं लगा पा रहे, तो उस समय इसके सॉल्यूशन का प्रयोग किया जाता है। डायरेक्टली घाव पर इस सॉल्यूशन को लगाया जाता है। और इस सॉल्यूशन का जो मुख्य यूज़ है वह है ऑपरेशन के बाद में लगे हुए कट तथा वुंड में ब्लीडिंग को रोकने के लिए तथा उसमें इन्फेक्शन को रोकने के लिए लिया जाता है। जैसे यदि किसी व्यक्ति का किसी भी प्रकार का ऑपरेशन हुआ है, उसमें व्यक्ति को ब्लीडिंग कंटिन्यू हो रही है, तो उस जगह पे इसको लगाया जाता है, या ब्लीडिंग बंद हो गई वहाँ पे घाव है तो उस जगह पे इसको लगाया जाता है। साथ ही कई बार ये देखा गया कि जो ई एन टी डॉक्टर है, कान में ब्लीडिंग होती है, ऑपरेट करते हैं, तो उस समय भी इसका प्रयोग करते हैं। ओवरऑल यदि किसी जगह पे स्किन पर आउटर एरिया में वुंड हो गया और ब्लीडिंग हो रही हो तो उसको रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। सामान्यतः जब भी हमें चोट लगती है तो हम पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट का प्रयोग करते हैं, जिससे कि वह घाव जल्दी ठीक होता है, उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होता है। और घाव में ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो उसको रोकने के लिए हम बोट्रोपेज सॉल्यूशन का प्रयोग करते हैं, जिससे कि इसमें खून जल्दी बंद हो जाए। लेकिन इन दोनों ही समस्याओं को एक साथ ठीक करने के लिए यह दवा प्रयोग ली जाती है, जिससे आप घाव को तथा ब्लीडिंग को दोनों को ठीक करने के लिए प्रयोग ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट के बारे में, साथ ही जो बोट्रोपेज सॉल्यूशन है जिसका प्रयोग स्किन की ब्लीडिंग को रोकने के लिए तथा नाक में आने वाली ब्लीडिंग है इसको रोकने के लिए लिया जाता है, इन दोनों के वीडियो देखना चाहते हैं या अभी तक मेरे वीडियो आपने नहीं देखे तो ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके इन दोनों के वीडियो देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। अब वीडियो में आगे जान लेते हैं इस जेल तथा सॉल्यूशन को किस तरह से अप्लाई करना होता है, लगाने का सही तरीका क्या है। तो इस जेल को भी जो अन्य जेल है उसी तरह से लगाया जाता है। सामान्यतः जहाँ पे वुंड हो, कट हो या बर्न हो गया हो तो उस पर एक मोटी सी लेयर लेकर इसके जेल की लगा दी जाती है और थोड़ा एक्स्ट्रा एरिया कवर किया जाता है। आवश्यकता होती है तो वहाँ पे पट्टी भी की जा सकती है, उसे खुला भी रखा जा सकता है। इसे दिन में एक बार लगाना सफिशियंट रहता है। और जो सॉल्यूशन है उसे जो बड़ा घाव है उस पर डायरेक्ट उड़ेला जाता है, पोर किया जाता है और तब तक उड़ेला जाता है जब तक कि वहाँ का जो ब्लीडिंग है वह नहीं रुक जाए। जब ब्लीडिंग रुक जाती है तो उस समय जो एक्स्ट्रा सॉल्यूशन बचा है उसको हटा लिया जाता है। और इसी तरह से जो पोस्ट ऑपरेटिव घाव है उसमें भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और पोस्ट ऑपरेटिव में कई बार अगर ज़्यादा ब्लीडिंग नहीं हो रही है, घाव है, तो उसको ठीक करने के लिए इस सॉल्यूशन को किसी स्टेराइल सॉल्यूशन में मिलाया जाता है। फिर जो गोज है उसको इसमें भिगोकर वुंड पे रख दिया जाता है। वुंड पे रखने के बाद जब पर्टिकुलर एब्जॉर्प्शन इसका हो जाए, जब ब्लीडिंग थोड़ी बहुत हो रही हो बंद हो जाए, उसके बाद उस गोज को हटा दिया जाता है। इस तरह से प्रोसेस दिन में एक बार या दो बार उस घाव के अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा करने की सलाह दी जाती है। तो इस तरह से इन जेल तथा सॉल्यूशन का प्रयोग किया जाता है। अगर इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो सामान्यतः इसके साइड इफेक्ट नहीं देखे जाते, स्टेराइल सॉल्यूशन है। लेकिन फिर भी यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं, उसमें घाव पर व्यक्ति को बर्निंग हो सकती है, सूजन आ सकती है, इरिटेशन हो सकता है और कोई एलर्जिक सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं। यदि ये इस तरह की समस्या आपको दिखे तो एक बार डॉक्टर से मिले। हालांकि जो बर्निंग है थोड़ी समय बाद ठीक हो जाती है, लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो तो डॉक्टर आपको वो पर्टिकुलर ट्रीटमेंट देंगे। और यदि कोई व्यक्ति है जो पास्ट में इस feracrylum दवा से इसमें कोई इंग्रेडिएंट मिलाएगा उससे एलर्जिक रही है तो उनमें इसका प्रयोग नहीं लिया जाता है। और यह दवा प्रेगनेंसी, बच्चों में, बूढ़ों में और सभी में बिल्कुल ही सेफ प्रयोग लाई जा सकती है। तो दोस्तों पूरी जानकारी थी feracrylum जेल तथा सॉल्यूशन के बारे में। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल नई जानकारी मिलने के साथ वीडियो को जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से subscribe करें और जो पास में बेल आइकन है इसे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपने YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.